नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का DSR_ZONE में। मित्रों, कोई भी इंसान, कोई व्यक्ति, पुरुष हो स्त्री हो, अगर आपसे नाराज हो गया है और रूठ गया है, बात इस हद तक पहुंच चुकी है कि आपके बीच बातचीत भी बंद हो गई है, यानी उसने पूरा मन बना लिया है आपको छोड़ने का, आपसे दूर रहने का, उस रूठे हुए इंसान को, नाराज इंसान को मनाने का मित्रों बहुत ही शक्तिशाली, बहुत ही ताकतवर एक ऐसा टोटका, ऐसा उपाय आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसे आप कर लें, वो इंसान तीन दिन भी आपके बिना रह नहीं सकेगा और उल्टे पांव आपके पास वापस आ जाएगा, खुद आपको मनाएगा, आपसे माफ़ी मांगेगा। मित्रों, उपाय को पूरे विश्वास, पूरे यकीन के साथ करें और वीडियो को अंत तक ध्यानपूर्वक देखें, सुनें व समझें। मित्रों, किसी भी मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार, तीनों में से किसी भी एक दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं। उपाय को करने से पूर्व अपने हाथ पैर एक बार अवश्य अच्छे से धो लें। स्नान कर सकते हैं, स्नान कर लें। कहने का अर्थ है स्वच्छता की हालत में ही आप इसे करें। स्त्रियां इसे डेट के समय बिल्कुल ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। आपने क्या करना है, पूर्व दिशा की ओर मुख करके एक स्थान पर बैठना है। कोई भी आसन, कपड़ा आप बिछा लें। अपने साथ रखें एक सफ़ेद कागज़ का टुकड़ा, चौकोर, और चार हरी ilayichi के चार काले दाने जो उसके अंदर से निकलते हैं, आप निकाल लें और उन्हें रखें अपने साथ। दानों को किसी पात्र पर रखें, कोई प्लेट, कटोरी, चम्मच कुछ भी ले लें, उस पर रख लें अपने सामने। कागज़ पर आप पहले अपना नाम लिखें, प्लस का चिन्ह लगाएं और उसके बाद उस इंसान का जिसे आप पाना चाहते हैं वापस, उसका नाम लिखें। स्त्री पुरुष कोई भी हो, पहले अपना ही नाम लिखेगा, मुख्य नाम, प्रमुख नाम, उसके बाद प्लस का चिन्ह यानी बढ़ोतरी का जो चिन्ह होता है, और उसके बाद आप उस व्यक्ति का नाम लिखेंगे जिसे आप चाहते हैं। नीचे आप जिस तरीके से घेरे में श्री ऐंग लिखा गया है, बिल्कुल यही आपने mantr लिखना है। बड़ा सरल सा उपाय है मित्रों, बहुत ध्यानपूर्वक सुनें। अब आपने क्या करना है, इस कागज को आप नीचे जमीन पर रख दें, बिल्कुल जमीन पर रख दें, कोई परेशानी की बात नहीं है। लिखना आपने लाल रंग से है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। कोई भी पेन, स्केच पेन, मार्कर कुछ भी आप ले सकते हैं, किसी की मदद से भी लिख सकते हैं, रंग लाल होना चाहिए। ilayichi के जो दाने हैं आपके पास, एक दाना उठाएं सीधे हाथ से, मुट्ठी में बंद कर लें उस दाने को और श्री एंग का तीन बार उच्चारण करें, तीन बार इसे बोलें। उसके बाद आप इसे कागज में रख दें। दूसरा दाना उठाएं, इसी प्रकार से फिर दोहराएं। तीसरा दाना उठाएं, फिर श्री एंग का उच्चारण करें तीन बार, फिर रख दें। चौथा उठाएं, फिर यही करें। इसके बाद जो कागज है उसकी आपने पुड़िया बना लेनी है और पुड़िया बनाने के बाद आप अपनी मुट्ठी में सीधे हाथ की इसे बंद करें, ऊपर से रखें अपना बायां हाथ और जिस इंसान को आप चाहते हैं उसको स्मरण करें, यानी उसको ध्यान करें, आधा मिनट एक मिनट उसको विचारें, उसको सोचें, अच्छा वाकया कोई भी याद करें। अब आपने क्या करना है, उस स्थान से उठ जाना है और कहीं भी घर में इसे संभाल लेना है, अपने निजी गुप्त स्थान में जहां कोई और इसे ना देखे। रात के समय सोते वक्त आपने इसे अपने सिरहाने पर रख लेना है। अगले दिन सुबह जब आप उठेंगे, स्नान आदि के पश्चात आपने ये कागज निकालना है, यानी ये पुड़िया जो आपने बनाई है इसे आप उस स्थान से निकालें, घर से बाहर जाएं और ये जितने दाने हैं चारों, ये आप अपने आंगन से बाहर फैला दें। यदि नहीं फैला सकते तो आप इसे किसी गमले में दबा सकते हैं। ध्यान रहे कैक्टस या एलोवेरा जैसा गमला ना हो, बाकी कोई भी गमला हो सकता है। जो कागज़ है, कागज़ को आप घर से बाहर, घर के भीतर नहीं, घर के बाहर कहीं भी मिट्टी में दबा दें। दानों को आप घर के अंदर दबाएंगे, गमले आदि में, या अपने आंगन में बिखेरेंगे, और जो कागज़ है उसे आप मिट्टी में कहीं भी दबाएंगे। इतना आप मित्रों कर लें और उसके बाद आप मात्र तीन दिन में इसका असर, इसका प्रभाव देखें। जो कोई भी वो इंसान है जो आपसे रूठ गया है, नाराज है, खुद आपसे मिन्नतें करेगा, आपको मनाने के लिए वापस आएगा। अब दें आज्ञा मित्रों, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। ख्याल रखें अपना, खुश रहें, नमस्कार।